नमस्कार दोस्तों, यह है GYAN DHARA चैनल। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अधिवास भूगोल से शेष बचे हुए प्रश्नों के बारे में। इसके पहले के वीडियो में हम लोगों ने बात की थी कुल 132 प्रश्नों की, जो कि अधिवास भूगोल से संबंधित थे। इस वीडियो में हम लोग 18 और प्रश्नों की बात करेंगे जो शेष बच गए थे। तो जो पहला प्रश्न है कि भारत के किस राज्य या केंद्र शासित राज्य में नगरीय जनसंख्या प्रतिशत सर्वोच्च है? तो आप बताइए कौन सा आपका सही उत्तर है। तो आपका जो सही उत्तर है वो आपका है किसमें? दिल्ली। अगला प्रश्न है कि भारत के किस राज्य में नगरीकरण का निम्नतम स्तर पाया जाता है? ऑप्शन दिए हैं हिमाचल प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, असम। तो आप बताइए कौन सा आपका उत्तर सही है? तो उत्तर आपका सही है हिमाचल प्रदेश, जहां पर जो नगरीकरण है लगभग में दस प्रतिशत के आसपास है। अगला प्रश्न है कि भारत में दस लाख ही नगरों या महानगरों की वर्तमान संख्या कितनी है? ऑप्शन दिए हैं पैंतीस, तैंतालीस, तिरपन या तिरसठ। तो 2011 की जनगणना के अनुसार उनकी संख्या कितनी है? वो है आपकी तिरपन। और 2001 की जनगणना के अनुसार कितनी संख्या थी? वो थी आपकी पैंतीस। अगला प्रश्न है कि भारतीय जनगणना में किस कारक की भूमिका सर्वाधिक प्रभावशाली रही है? ऑप्शन दिए हैं उच्च जन्म दर, दूसरा है ग्रामीण नगरीय प्रवास, तीसरा है औद्योगिकरण या निम्न मृत्यु दर। तो आप बताइए कौन सा उत्तर आपका सही है? तो जो आपका सही उत्तर है वो है आपका ग्रामीण नगरीय प्रवास। अगला प्रश्न है कि विश्व के विकसित देशों में औसत कितनी प्रतिशत जनसंख्या नगरीय है? ऑप्शन दिए नब्बे प्रतिशत से अधिक, अस्सी प्रतिशत से अधिक, पचहत्तर प्रतिशत से अधिक या फिर शत प्रतिशत। तो आपका जो सही उत्तर है वो आपका है पचहत्तर प्रतिशत से अधिक। अगला प्रश्न है कि विश्व के विकासशील देशों की औसतन कितनी जनसंख्या नगरीय है? ऑप्शन दिए हैं पैंतीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत या पैंतालीस प्रतिशत। तो आपका जो सही उत्तर है वो आपका है पैंतालीस प्रतिशत। अगला जो प्रश्न है वो हम लोग देख लेते हैं क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सी समस्या नगर से संबंधित है? ऑप्शन दिए हैं कौन सी समस्या नगर से कम संबंधित है, मतलब लीस्ट एसोसिएटेड है। ऑप्शन दिए हैं उच्च जन्म दर की समस्या, आवास की समस्या, जलापूर्ति की समस्या या अपशिष्ट विसर्जन की समस्या। तो जो आपका सही उत्तर है वो है आपका उच्च जन्म दर की समस्या। ये आपकी नगर की समस्या से सबसे कम संबंधित है, जबकि आवास की समस्या, जलापूर्ति की समस्या और अपशिष्ट विसर्जन की समस्या ज्यादा संबंधित है। अगला प्रश्न है कि भारत के किस महानगर में मलिन बस्ती को चेरी के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन दिए हैं कोलकाता, मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद। तो आपका जो सही उत्तर है वो आपका है चेन्नई। अब झुग्गी झोपड़ी किसे कहते, कहाँ पे कहते हैं, चाल कहाँ पे कहते हैं, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में पोस्ट करिएगा। अगला प्रश्न है कि दिल्ली में मलिन बस्ती को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन दिए हैं झोपड़पट्टी, झुग्गी झोपड़ी, अहाता या चाल। तो आपका जो सही उत्तर है वो है आपका झुग्गी झोपड़ी।
अगला प्रश्न है कि एशिया की बृहत्तम मलिन बस्ती धारावी किस महानगर में स्थित है? ऑप्शन दिए हैं मुंबई, कोलकाता, बेंगलोर, चेन्नई। तो आपका जो सही उत्तर है कौन सा है? वो आपका है मुंबई। अगला जो प्रश्न है आपका कि नगर नियोजन के लिए चार प्रधान तत्वों, कटिबंध, संचार के साधन, खुली भूमि और सामुदायिक समूहन पर किस विद्वान ने बल दिया? ऑप्शन दिए हैं Patrick Geddes, A B Galion, Patrick Abercrombie, एबेजे एबेनेजर होवार्ड। तो आपका जो सही उत्तर है वो कौन सा है आप बताइए। तो 143 का आपका जो सही उत्तर है वो आपका है पैट्रिक एबरक्रॉम्बी। अगला प्रश्न है कि उपवन नगर संकल्पना के जनक कौन थे? ऑप्शन दिए हैं Patrick Abercrombie, Ebenezer Howard, Patrick Geddes या इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही उत्तर है वो है आपका होवार्ड। अगला जो प्रश्न है कि नगर नियोजन से संबंधित नवीन नगर की संकल्पना के प्रतिपादक माने जाते हैं। तो आप बताइए कि कौन सा आपका सही उत्तर है। ऑप्शन दिए हैं Patrick Crombie, Patrick Geddes, A B Galion या पीटर हैगेट। तो नियोजन नगर से संबंधित कौन सा? नवीन नगर की संकल्पना। इसके पहले था उपवन नगर की संकल्पना किसने थी? होवार्ड ने। और नवीन नगर की जो संकल्पना दी थी वो दी थी आपकी किसने? वो दी थी आपकी क्राम्बी महोदय ने। अगला प्रश्न है कि गार्डन सिटी ऑफ टुमारो पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? ऑप्शन दिए हैं William Jones, Peter Haggett, A B Galion या होवार्ड। तो आपका जो सही उत्तर है वो आपका है होवार्ड का। अगला प्रश्न है कि क्रिस्टालर के केंद्र स्थल सिद्धांत के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? ऑप्शन दिए हुए हैं समान आकार के केंद्र स्थल समान दूरी पर स्थित होते हैं, बड़े केंद्र स्थलों की संख्या कम और छोटे केंद्र स्थलों से अधिक होती है, केंद्र स्थलों की खटकोड़ी व्यवस्था में एक केंद्र स्थल को हटा देने से यह व्यवस्था बिगड़ जाती है, और आखिरी है कि आरोही क्रम में व्यवस्थित प्रत्येक क्रमिक वर्गों में केंद्र स्थलों की संख्या बढ़ती जाती है। तो आप बताइए कौन सा आपका उत्तर सही है? तो आपका जो सही उत्तर है वो है आपका कि आरोही क्रम में व्यवस्थित प्रत्येक क्रमिक वर्ग में केंद्र स्थलों की संख्या बढ़ती जाती है। यह आपका कथन असत्य है या सत्य नहीं है। अगला प्रश्न है कि नगरीय भूमि उपयोग के किस भाग में सर्वाधिक अभिगम्यता पाई जाती है? ऑप्शन दिए हैं औद्योगिक क्षेत्र में, आवासीय क्षेत्र में, केंद्रीय व्यापार क्षेत्र में या अभिगमन क्षेत्र में। अब इसका जो उत्तर आपका सही है वो आपका है केंद्रीय व्यापार क्षेत्र में। तो केंद्रीय व्यापार क्षेत्र में सबसे कम जो है वो आपका अभिगम्यता होती है। अगला जो प्रश्न है कि ग्रामीण सेवा केंद्र के निर्धारण में कौन सा कार्य सहायक नहीं है? ऑप्शन दिए हैं कृषि उत्पादन, व्यापार, शिक्षा या चिकित्सा। तो ग्रामीण सेवा केंद्र के निर्धारण में कौन सहायक नहीं है? आप बताइए, सही उत्तर को बताइए। तो वह है आपका कृषि उत्पादन।
अगला जो आपका प्रश्न है कि, और अंतिम प्रश्न है कि नगर का कौन सा भाग रात में मृत प्राय हो जाता है? ऑप्शन दिए उच्च आवासीय क्षेत्र, उप, उपनगर, औद्योगिक क्षेत्र या केंद्रीय व्यापार क्षेत्र। तो जो केंद्रीय व्यापार क्षेत्र होता है सीबीडी सेंट्रल बिज़नेस डिस्ट्रिक्ट, ये आपका रात के समय में मृत प्राय हो जाता है क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर आपकी जो है क्या है दुकानें होती हैं। तो आपने देखा कि हमने कुल 150 प्रश्नों के बारे में बात की है जो कि SETTLEMENT GEOGRAPHY से जुड़े हुए थे। ये सभी प्रश्न आपकी आगामी परीक्षाओं के लिए उपयोगी हो सकते हैं। तो इसके बाद हम लोग किसी दूसरे पार्ट को देखेंगे और उन प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। धन्यवाद।